दोस्तों, नमस्ते। मेरा नाम है नैना प्रभु और आपका मेरा Rishikesh Prabhu channel पे स्वागत है।
नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। बच्चे हैं तो घर में खुशियों की चहल पहल बनी रहती है, पर ये जब मासूम छोटे बच्चे घर के दीवारों पे pencil, crayon colour से अपनी कलाकारी दिखाते हैं तो पेरेंट्स कहते हैं, वाह बहुत अच्छी ड्राइंग की है, नेक्स्ट टाइम से पेपर के ऊपर करना। किराए के घर में रहते हैं उनको घर के मकान मालिक का घर खाली करने का कहने का डर बना रहता है। जो इनका खुद का घर रहता है उनको घर ठीक रखने का मन रहता है। तो आप दीवार के दाग निकालने का सोल्यूशन ढूंढना शुरू करते हैं। जब दाग थोड़ी जगह पे है तो कैसे हटा सकते हैं, मैं अभी बताने जा रही हूँ। एक, आप उसे रबर से हटा सकते हैं। दीवार पे रबर से रब कीजिए और हटाइए। फिर भी ना मिटे तो दूसरा सुझाव, घर में लिक्विड detergent सोप की थोड़ी सी बूंदें जहाँ दाग है वहाँ लगाएं। फिर कॉटन क्लोथ से उसे सॉफ्टली रब करें या फिर Baby wipes से क्लीन करें, मतलब रब करके दाग निकालने की कोशिश करें। तीन, Toothpaste से ट्राई करें। थोड़ी Toothpaste छोट दाग वाली जगह पे लगाएं और उसे कॉटन क्लॉथ से हल्के से वाइप करें। इसके बाद आपकी दीवार पहले जैसी खूबसूरत लगने लगेगी। मेरे तो घर के कमरे की आधी वॉल पे pencil और crayon से ड्राइंग की थी। ये सब ट्राई करने में ज़्यादा टाइम लगने वाला था। फिर मैंने एक सेंटीमीटर कलर वॉल से निकाल के नुक्कड़ वाले पेंट शॉप में गई और उसे कलर से मिलता जुलता कलर सिलेक्ट किया और एक rolling paint brush लिया। नुक्कड़ वाले दुकानदार आपको सही से कलर चूज़ करने में हेल्प भी करेंगे। बच्चे सोने के बाद मैंने वॉल के ऊपर कलर पेंट करना शुरू कर दिया। फर्स्ट कोटिंग के सूखने के बाद थोड़ा दाग कम दिखना शुरू हो गया और सेकंड कोटिंग के बाद कलर भी मैच हो गया और सारे दाग गायब हो गए। कोटिंग करते वक्त भी आपको दाग दिखेंगे। कलर पूरा सूखने के बाद आपको पूरे कलर दिखेगा और दाग भी गायब होंगे। ज़रूरत पड़े तो थर्ड कोटिंग करना, लेकिन जब सेकंड कोटिंग सूखने के बाद। तो बताओ कैसा लग रहा है बच्चों का कमरा? जस्ट वाओ। कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो channel subscribe कीजिए और share कीजिए।
सबसे पहले तो मेरे सब्सक्राइबर्स को मैं धन्यवाद करूँगी। बनाने की जो खुशी है वो आप लोगों से ही बनाए रहती है।